नमस्कार, बढ़रों के लिए खबरों के विशेश बुलिटन में आपका स्वागत है इस बुलिटन में अब तक की ताजा और एहम खबरों के साथ मैं हूँ अदिती अवस्थी और मेरे साथ हैं रजनी दिल्ली में करोना के बढ़ते मामलों पर केंद्रिय स्वास्थ मंत्री ने चिंता जदाई है डॉक्टर हश्वर्धन ने कहा है कि पूरी दिल्ली रेड जोन में दिखाई देती है होट स्वाट बढ़ते जा रहे हैं दिल्ली में करोना का इलाज करने वाले डॉक्टर्स और नर्सेज में संक्रमन के बढ़ते मामलों पर भी स्वास्थ मंत्री ने चिंता जदाई है दिल्ली की हमारी परिस्थिती ये लगातार हमारे सब के लिए खासकर हम लोग दिल्ली में रहते भी हैं ये बराबर चिंता का विशे बनी हुई है और जब मैं डेली रिव्यू करता हूं तो देखता हूं कि नए नए हॉट स्पोर्स जो है वो दिल्ली में द्वलब होते जाते हैं हर रोज होट स्पोर्स की संख्या बढ़ती जाती है दिल्ली में जहांगीर पूरी के बाबू जगजीवन राम अस्पताल के अब 77 स्टाफ मेंबर्स को करोना पॉजिटिव हो चुका है इसमें 75 हेल्थ केर वरकर्स और अस्पताल में तैनाथ दो पूलिस वाले शामिर दिल्ली के स्वास्तमंत्री का कहना है कि दिल्ली में करोना समुहू में फैल रहा है इसका मतलब यह हुआ कि एक ही परवार के कई लोग करोना पॉजिटिव निकल रहे हैं केंद्रिय स्वास्तमंत्राले ने करोना के बहुत ही हलके लक्षन वाले मरीजों को घर में ही आईसोलेशन की इजाज़त दी है लेकिन कई शर्टों के साथ हलके लक्षनों वाले मरीज घर में रह सकते हैं अगर उनके घर में आईसोलेशन की सुविधा हो और परिवार वालों के रहने के लिए घर में अलग विवस्था हो 24 घंटे घर पर एक आदमी मरीज की निगरानी करे जो अस्पताल के लगातार संपर्क में रहे मुंबाई पुलिस कमिशनर ने पुलिस महकमे के वरिष्ट करमचारियों को घर पर रहने का आदेश दिया है जिन पुलिस कर्मियों की उम्र 55 साल से जादा है वो ग्राउंड ज्यूटी पर तैनाथ नहीं किये जाएंगे मुंबाई पुलिस के तीन करमचारियों की मौत के बाद पुलिस कमिशनर ने ये फैसला लिया है मुंबाई में अब तक 5,786 लोग करोना से संक्रमित हो चुके हैं जिन में से 290 लोगों की मौत हो चुकी है करोना का संक्रमण रोखने के लिए पुड़े में 20,000 लोगों को दूसरी जगह शिफ्ट करने की तैयारी है पुड़े के 5 होट स्पॉट इलाके भवनी पेट, कस्वा पेट, धोले पाटल रोड, यरबडा, धोले रोड इलाके में लोगों को शिफ्ट किया जाएगा इन इलाकों में 70,000 जुगिया हैं, लेकिन कम जगह होने की वज़े से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो पा रहा है ऐसे में इनमें से 20,000 लोगों को दूसरे स्थान पर कुछ वक्त के लिए शिफ्ट करने की तैयारी है उत्तर प्रदेश के बुलन शहर में एक मंदर में दो साधूओं की धारदार हतियार से हत्या कर दी गई पुलिस ने इस मामले में गाउं के ही एक व्यक्ती को हत्या के आरोप में गिराफतार किया है पुलिस के मताबिक हत्या का आरोपी नशेकादी है दो दिन पहले उसने साधूओं को परिशान किया था उनका चिम्ता चुरा लिया था इसके बाद साधूओं और आरोपी के बीच कहा सुनी हुई थी पुलिस ने आरोपी को आरोपी को गिराफतार कर लिया है इस मामले में मुख्य मंत्री योगी आदित नाथ ने अधिकारियों को कड़ी कारवाई करने का निर्देश दिया है बजरों के लिए स्पेशल बुलिटिन में आज के लिए बस इतना है ब्रेक के बाद होंगी कुछ और खबरें बने रही हमारे साथ अधिकारियों अधिकारियों आज करने आज विए अधिकार में आपके लिए आपस अजया है